तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अपने मोबाइल को माउस की तरह कैसी यूज करेंगे अपने कंप्यूटर हैं लप्टप में तो इन पर यह मेरे साथ लास्ट तक इस वीडियो में और मैं आपको बताने वाला हूं कैसे किया जाता है तो अभी तक मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लिग चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दवाना ना भूले और मेरे इंस्टाग्राम को भी फ्लोव कर ले चलिए आपको बताते हैं वीडियो का स्टट करते हैं कि तो सबसे पहले आपको कुरूम में जाना है कि और वहां पर आपको पहले लिंक पर क्लिक करेंगे, यह देखिए open हो गया, उसके बाद डाउनलोड करेंगे इसको, चलिए डाउनलोड कर लेते हैं इसको, चलिए इसको स्क्रोल करके नीचे कर लेते हैं, विंडोज का अप्लिकेस्टन हमको डाउनलोड कर लेते हैं, इसके डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड हो गया और इसको रन करते हैं, इसको इस्टॉल करेंगे, चलिए इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, नेक्स्ट करेंगे, इस्टॉल, इसको इगनॉर कर देते हैं, यह कुछ एरार आया है, इसको इगनॉर कर देते हैं, चलिए इसको, अब सर्च करके दिखाते हैं, कि इंस्टॉल होगा है कि नहीं, अब चलिए आप चलते हैं, मोबाइल के स्क्रीन पर देखते हैं, आपको मोबाइल में जाना है, प्ले स्टॉर में, और अपने प्ले स्टॉर से, सेम अप्लिकेशन डाउनलोड करना है, चलिए हम डाउनलोड कर लेते हैं, माउस सर्वर, तो मैं पहले से ही डाउनलोड कर चुका हूं, तो इसको ओपन कर लेते हैं, उपन करने के बाद देखिए वाइफाई से connect करना है सबसे पहले अपने होटर स्पोर्ट से मोबाइल के होटर स्पोर्ट से उसके बाद कोनेक्ट हो गया यह देखिए माउस का करसर जैसे हम चला रहे हैं वैसे उसे जा रहा है आप देख सकते हैं चलिए आपको हम सर्च करके कुछ टाइप करके दिखा लेते हैं इसमें हम टाइप करेंगे देखिए ये टाइप करके दिखाते हैं How to Connect Mouse Mouse Server In PC इसको सर्च कर लेते हैं सर्च में देखिए सर्च हो गया इस पर Right Click करेंगे तो Right Click भी हो जारहा है देखिए आप इसके राइट किलिक हो गया उसके बाद Left Click भी करेंगे तो हो जाएगा इसको देखिए Open करके दिखाते हैं देखिए फिर से Connect हो गया है इसमें पूरा अप्लिकेशन दिखाई देगा इतने भी हम सब्टेवर रन करके रखें अपने PC लैप्टप में वो सब दिखाई देगा इसमें देखिया तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं अपने लैप्टप या PC में मोबाइल को कनेक्ट कर सकते हैं माउस की तरह रन करा सकते झाल झाल